अभी एक वीडियो बहुत वायरल हो रहा है drishti_ias का, जिसमें महानुभाव हैं जो बहुत वायरल हैं, बहुत फेमस हैं। उन्होंने भगवान राम और सीता के बारे में कुछ ऐसी अभद्र टिप्पणियाँ की हैं ना कि उनकी कोई पहली टिप्पणी नहीं है जो कि उन्होंने किया है, लेकिन इसको हम पूरी तरह से समझते हैं क्योंकि अब उनके एक्सप्लेनेशन भी आ गए हैं, उनके पूरे वीडियो भी उपलब्ध हैं। तो पूरे वीडियो देखने के बाद हम कहते हैं, सोचते हैं कि ये आखिर ये लोग ऐसा करते क्यों हैं और उसका जो एक्सप्लेनेशन उन्होंने दिया है उसका मतलब क्या है। तो जब राम रावण युद्ध हुआ, उसके बाद माता सीता राम से मिलने आती हैं, तो उस समय का जो संवाद है उसके बारे में वो बता रहे थे। तो उन्होंने कहा कि मिलने आ गए, जब सीता जी मिलने आई राम से तो उनको लगा होगा भैया अब इतने दिनों बाद लड़ाई करके मिले हैं तो खुशी होंगे, गले मिलेंगे। तो श्री राम ने कहा, वो श्री राम का शब्द का उच्चारण कहीं नहीं कर रहा है, श्री राम तो मैं कह रहा हूँ, वो राम कहता है। तो उन्होंने कहा कि आप अगर सीता जी, सीता अगर आपको ऐसा लग रहा है कि मैंने लड़ाई आपके लिए लड़ी है तो आप गलत फहमी में, मैंने ये लड़ाई कुल गौरव के सम्मान के लिए लड़ी है। अगर यहाँ तक भी रुक जाता तो कोई समस्या नहीं थी भाई, ठीक है। और आप जहाँ तक आपका है महत्व, तो आपका मेरी ज़िंदगी में उतना ही महत्व है जितना एक कुत्ते द्वारा घी के चाटे जाने के बाद। ये वो वीडियो का हिस्सा है जो कि वायरल है। उस वीडियो के अगले हिस्से में वो बताता है कि ये बातें राम के करेक्टर के द्वारा कहलवाई गई हैं, कही गई हैं नहीं। और ऐसा करने वाले जो लेखक होते हैं वो अपनी बातों को किसी एक कैरेक्टर के द्वारा कहलवाते हैं। अब ये उनका पूरा वीडियो है। इसको एक्सप्लेन करने के लिए उन्होंने कहीं पे बुक दिखाई, वो जो बुक किसी जेएनयू के प्रोफेसर के द्वारा लिखी गई है। अब जेएनयू के बारे में, जेएनयू में जो पहले पढ़ते थे वो हिंदू धर्म के बारे में क्या सोचते थे, श्री राम माता दुर्गा के बारे में क्या सोचते थे, ये सबको पता है। अब उसके एक्सप्लेनेशन में वो टीचर जी कह रहे हैं कि हमें तो भैया बताना था कि जो समकालीन लेखक हैं वो रामायण के बारे में क्या सोचते हैं, इसलिए हमने बताया। तो क्या समकालीन लेखक में आपको वही एक मिला जो इस तरह के अपशब्दों का उपयोग कर रहा हो?
हुँ? अगर आपको एक्सप्लेन करना है तो अब सही शब्दों वाले भी बहुत सारे लोग टीका टिप्पणी लिखते हैं, मतलब रामायण महाभारत पे तो आपको हज़ारों लाखों मिल जाएंगी, लेकिन आपको नहीं, आपको चुनना था वही। आप कोई दूसरा भी चुन सकते थे, किसी दूसरे लेखक का संदर्भ में लेके बोल सकते थे कि उन्होंने किस तरह से उसको एक्सप्लेन किया है। <laughs> लेकिन चूंकि आपके मन में दोष था, है ना, तो आप, और ये आपका कोई पहला ऐसा वीडियो नहीं है, मतलब यूट्यूब में भरे पड़े हैं, तो ये एक्सप्लेनेशन मत दीजिए कि कोई मैंने कोई किताब को कोट किया है। किताब में तो हर तरह के कोट होते हैं। आप इन्हीं महानुभावों के उन वीडियो को जाके देखिए जहां ये मोहम्मद के बारे में बता रहे हैं, उनकी लाइफ के बारे में बता रहे हैं, इस्लाम के बारे में बता रहे हैं, कुरान के बारे में बता रहे हैं। वहाँ आप देखेंगे कि कितने सात्विक ढंग से, मतलब अब वो शब्द क्या होता है मुझे पता नहीं, लेकिन इतने अच्छे ढंग से एक्सप्लेन कर रहे हैं। बहुत अच्छी बात है, करना चाहिए। उसमें वो किसी भी, अब ऐसा थोड़ी है कि मोहम्मद के बारे में, इस्लाम के बारे में, कुरान के बारे में लोगों ने गलत नहीं लिखा है, लिखा है, लेकिन वहाँ पे महानुभाव कभी भी किसी भी वीडियो में इनके बारे में बात नहीं करते हैं जो उसको गलत बोलते हैं या उसके बारे में गंदी गंदी बातें लिखते हैं। अच्छी बात है, नहीं करना चाहिए कि उसके उससे लोगों की भावनाएं आहत होती हैं। लेकिन यहाँ पर आप जब भी ये आदमी हिंदू धर्म के बारे में, माता सीता के बारे में, श्री राम के बारे में बताता है, तो वो हमेशा ऐसे जो दुष्ट लोग हैं, है ना, मतलब आपके पास बुद्धि है, आप किसी बड़े पोस्ट पे पहुंच गए, इसका मतलब ये नहीं कि आप सज्जन हैं, है ना। तो जो दुष्ट लोग होते हैं ना, जो दुष्ट आत्मा होती हैं, उन्होंने जो किताबें लिखी हुई हैं हमेशा उनका ही रेफरेंस देता है। दूसरा बात, यहीं पे इनका दूसरा वीडियो भी वायरल था जिसमें वो बोलते हैं कि भगवान राम ने शंबुक का वध कर दिया। और क्यों वध कर दिया? क्योंकि वो शूद्र था, है ना। जबकि इसकी असलियत क्या है कि देखिए, आप या तो आप किसी चीज़ को पूरी तरह से मानो या कि आप उस चीज़ को मत मानो। आप उनका वीडियो देखेंगे तो उसमें वो कहते हैं कि सम, श्री राम के पास कोई ब्राह्मण आया। अब देखिए कि मतलब जो आज का टिपिकल सेकुलर होता है अभी, वो कैसे चीज़ों को ट्विस्ट करता है। श्री राम के पास दरबार में एक ब्राह्मण आया, उसने कहा कि मेरे बेटे की मृत्यु हो गई है, इस राज्य में कुछ अनैतिक चल रहा है, तो राम ने कहा, मेरे राज्य में अनैतिक ऐसा कैसे हो सकता है? तो राम ने उसे ढूंढा और उन्हें एक दिख गया शूद्र जो कि तपस्या कर रहा था। तो राम ने उसका गला काट दिया, <laughs> सिरोच्छेदन कर दिया। जबकि असलियत क्या है, आप इसे पूरा समझें। इस राम ने तो कितनों को मारा, कितने दुष्टों को मारा, लेकिन ये जो drishtiias या इस तरह के जो लोग हैं वो सिर्फ इसी कहानियों को क्यों लेते हैं? क्योंकि इसमें ब्राह्मण, क्षत्रिय, शूद्र और जिसको मारा गया वो शूद्र है। तो इनको अपने आप को तो दिखाना है ना कि भैया हम वहाँ सेकुलर हैं। जो कंप्लेन हुई थी महाराज से, महाराजा राम से, भगवान श्री राम से, कि मेरे बेटे की मृत्यु हुई है किसी के कारण, कारण, किसी के कारण से, किसी के कार्यों से मेरे बेटे की मृत्यु हुई है, वो एक फरियाद लेके आया था। अब जो फरियादी था वो ब्राह्मण था। जब भगवान राम ने अपना राज्य में उसे इन्वेस्टिगेट कराया तो उन्हें पता चला कि वो जो मृत्यु हुई है वो शंबूक नामक व्यक्ति की वजह से हुई है, जो कि शूद्र था। अब चूंकि उसकी वजह से मृत्यु हुई थी तो भैया उसे दंड तो दिया जाएगा। लेकिन अब ऐसे तो बहुत सारे उदाहरण हैं जिन्हें श्री राम ने दंड दिया है, लेकिन उनको कभी भी ये चीज़ उस तरह से प्रेजेंट नहीं करेंगे। और उस वीडियो में उन्होंने ये भी नहीं बताया है कि जो ब्राह्मण था उसके बालक की मृत्यु हुई थी उसका कारण क्या था। <laughs> है ना, ठीक है। तो वो एक फरियादी जिसके बेटे की मृत्यु हुई थी, उस मृत्यु का न्याय देने के लिए भगवान श्री राम ने शंबूक की हत्या की थी, ना कि उसकी हत्या इसलिए कर दी थी कि वो शूद्र था। तो इसलिए इन चीज़ों को समझने के लिए थोड़ा सा लोगों को पहली बात तो पढ़ना चाहिए, दूसरी बात पूरा वीडियो भी देखना चाहिए, हाँ, है ना। और पूरा वीडियो देखने के बाद भी ऐसा नहीं है कि आप वो drishtiias वाले बिल्कुल सुधर गए हैं या वो सही बता रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। drishtiias बिल्कुल गलत पढ़ा रहा है, कुछ का कुछ भी मन गढ़ंत पढ़ा रहा है। देखो, एक आदमी जो उसके दिमाग में कुछ होता है, जो दिल में होता है ना, वही मुंह पे आता है। इसलिए बिल्कुल घटिया इंसान है वो, बहुत ही घटिया इंसान है। एंटी हिंदू तो है ही है वो, चाहे उसके अलावा जो भी हो, कितना भी बड़ा आदमी हो, कितना भी ज्ञानवानी हो, है ना, लेकिन है वो घटिया इंसान।